क्या draupadi murmu जी कोई भविष्य में ऐसा कदम उठा पाएंगी? क्या संघ और बीजेपी के द्वारा चुनकर आने के बावजूद draupadi murmu जी कोई एक हस्ताक्षर उस पन्ने पर कर सकती हैं जिससे आदिवासियों के सामूहिक हित उनको पूरे हो सके? क्या केवल एक ऐसी रबर स्टाम्प की मोहर बन जाना है जैसे ramnath kovind दलितों के लिए थे, जैसे Narendra Modi ओबीसी हैं, जैसे तमाम 27 कैबिनेट के मंत्री ओबीसी, 12 कैबिनेट के मंत्री केंद्र में दलित, फिर भी दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों के आरक्षण खत्म किए जा रहे हैं कि दलित राष्ट्रपति बनाया ramnath kovind को, प्रचार किया गया और उसी राष्ट्रपति के रहते हाथरस कांड हुआ, उसी राष्ट्रपति के रहते दलितों पर अत्याचार बढ़ते गए, मूंछ रखने पर जितेंद्र मेघवाल को मारा गया, उत्तराखंड में सुनीता देवी को के हाथ से खाना खाने से इनकार कर दिया गया, दलितों का आरक्षण खत्म किया गया, दलितों पर अन्याय अत्याचार बढ़ते चले गए, कभी राष्ट्रपति ने एक लफ्ज भी नहीं बोला। यानी एक ऐसे रबर स्टाम्प को आगे रख दिया गया है जिनका चेहरा दिखाकर आपको कहा जाएगा कि हम कर तो रहे सामाजिक न्याय, हमने दिया तो मौका 75 साल में पहली बार। एनडीए ने अपनी तरफ से राष्ट्रपति पद के लिए draupadi murmu का नाम प्रस्तावित किया है और जो समीकरण बनते दिख रहे हैं उससे ऐसा लग रहा है कि एनडीए अपने प्रत्याशी को विजयी बना करके देश के अगले राष्ट्रपति के तौर पर एक आदिवासी महिला draupadi murmu को पहली बार भारत के राष्ट्रपति बनाने की ओर कदम बढ़ा चुका है। ये खबर बहुत दिलचस्प है इस लिहाज से भी कि आज़ाद भारत के तकरीबन 75 साल बाद इस देश को एक महिला आदिवासी राष्ट्रपति के तौर पर मिलने वाली है। अगर सब कुछ एनडीए के गणित के मुताबिक रहा तो draupadi murmu ही भारत के अगली राष्ट्रपति होने वाली हैं। लेकिन इस, इस पूरे बातचीत के पीछे एक और दृश्य है जो इस देश को सोचना, समझना और जानना चाहिए, क्योंकि इतिहास ये बताता है कि भारतीय जनता पार्टी अपने विचारधारा, अपने दृष्टिकोण को लेकर के बिल्कुल स्पष्ट है। 2014 के बाद से भारतीय जनता पार्टी ने हिंदुत्व के चुनाव जीतने के लिए उस सॉफ्ट चेहरे को आगे किया जो एक ज़माने में अटल बिहारी वाजपेयी को सेकुलर, लिबरल, हर तरह के लोग पसंद करते हुए कहते थे वाजपेयी नेता तो अच्छे हैं लेकिन गलत पार्टी में हैं। भुला दिया जाता था वाजपेयी का नुकीले पत्थरों को समतल करना और तमाम किस्म के धार्मिक राजनीति को उसकी सॉफ्टनेस के लिबास के नीचे, और बाद में उसके बाद लाल कृष्ण आडवाणी और अब Narendra Modi की राजनीति आपके सामने खड़ी है। भारतीय जनता पार्टी वह पार्टी है जिसने कभी भी अपनी विचारधारा से समझौता नहीं किया। उन्होंने बहुत कूटनीतिक तरीके से हर दौर में सत्ता पाने के लिए कोशिशें की। राम मंदिर आंदोलन जैसे लहूलुहान यात्रा पर चलने के बावजूद उन्होंने कभी अपने लिए शिकन नहीं महसूस की कि हाँ हमने बाबरी मस्जिद विध्वंस किया, हाँ हमने राम मंदिर आंदोलन किया, हाँ हमने मंदिर के नाम पर वोट मांगा, लेकिन वो अपनी विचारधारा पर और मजबूती से खड़े होते चले गए।
370 हटाना, ट्रिपल तलाक हटाना, एक एक ऐसा परिदृश्य हमारे आसपास बना। जब मैं ये आपसे बातचीत कर रहा हूं राष्ट्रपति पद के चुनाव पर, तो उस समय आप गौर करेंगे तो यही पाएंगे कि अगर रोजगार की बात करें युवा, तो बीजेपी करेगी 370 की बात। आप कहेंगे महंगाई तो वो कहेंगे ट्रिपल तलाक, आप कहेंगे बेरोजगारी तो वो कहेंगे कश्मीर, आप कहेंगे दवाई तो वो कहेंगे पत्थरबाज, आप कहेंगे शिक्षा तो वो कहेंगे मस्जिद के नीचे मंदिर। इसका मतलब यह है कि बीजेपी निश्चित रूप से स्पष्ट तौर पर अपने एजेंडे पर काम करने वाली पार्टी है। वहीं दूसरी तरफ आप तमाम विपक्षी दलों को देखिए जिन्होंने एक रिटायर्ड संघी बीजेपी के नेता yashwant sinha को अपना साझा उम्मीदवार घोषित किया है, जबकि बीजेपी ने पहली बार एक दलित, एक आदिवासी महिला को राष्ट्रपति पद के नामांकित किया है। अब इन दोनों को देखिए तो आपको लगेगा कि विचारधारा स्पष्ट है बीजेपी की और विचारधारा के लिहाज से टोटली कंफ्यूज है विपक्ष के सारे दल। पचहत्तर साल बाद आप केवल यह निर्णय ले पाते हैं कि संघ का एक व्यक्ति आपको इतना अच्छा लगने लगा कि बीजेपी को हराने के लिए उन्हीं के व्यक्ति को आगे कर रहे हैं। आप आप ऐसे भी किसी व्यक्ति को आगे कर सकते थे जिससे कि आपका नयापन दिखता, कांग्रेस का दिखता कि वो अपनी गलतियों से सीख रही है। तमाम वामपंथी, सेकुलर, लिबरल, प्रोग्रेसिव लोग यह साझा उम्मीदवार ऐसा चुनते जिससे कम से कम अपना चेहरा तो बचा सकते, लेकिन ये बहुत नुकसानदायक और घातक काम किया गया है। इसलिए इस पूरे विमर्श में हम ये बात कहते हुए कि कांग्रेस, लिबरल और तमाम विपक्षी दलों ने एक बेहद आपत्तिजनक कैंडिडेट का चुनाव किया है, लेकिन इस बात से कांग्रेस की कमियां गिनाने से, विपक्षी दलों के नाकारापन के गिनाने से बीजेपी का काम बहुत अच्छा नहीं हो सकता है। आखिरी टिप्पणी मेरी इस बात पर यह है कि विपक्ष नाकारा है, ये हम भी कहते हैं, ऐसे सत्ता पक्ष की खूबियां गिनाना हम शुरू नहीं कर देंगे। अब आखिरी बात यह कि दलित राष्ट्रपति बनाया ramnath kovind को, प्रचार किया गया, बीजेपी का राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रेस कॉन्फ्रेंस करके घोषणा करता है कि हमने एक दलित को राष्ट्रपति बना दिया है, और उसी राष्ट्रपति के रहते हाथरस कांड हुआ, उसी राष्ट्रपति के रहते दलितों पर अत्याचार बढ़ते गए, मूछ रखने पर जितेंद्र मेघवाल को मारा गया, उत्तराखंड में सुनीता देवी को के हाथ से खाना खाने से इनकार कर दिया गया, दलितों का आरक्षण खत्म किया गया, दलितों पर अन्याय अत्याचार बढ़ते चले गए, कभी राष्ट्रपति ने एक लफ्ज भी नहीं बोला। यानी उस राष्ट्रपति पद पर बैठे एक बड़े व्यक्ति का दलित होना दलित समाज के साझा हितों के लिए कोई मायने नहीं रखता है। उन्होंने खामोशी से, बेहद शालीनता से वह काम किया जो RSS और बीजेपी चाहती रही है। क्या draupadi murmu जल जंगल जमीन की लड़ाई आदिवासियों की है, उस पर कोई स्टैंड ले पाएंगी? क्या draupadi murmu जी कोई भविष्य में ऐसा कदम उठा पाएंगी कि यह जो पहली आदिवासी महिला होने का एक श्रेय उन्हें मिलने वाला है, यह उस समूह के, आदिवासी समाज के संस्कृति और वजूद के चल रहे संघर्षों, हसदेव बस्तर बकसवा के जंगलों में शहीद होते मारे जा रहे और लड़ रहे आदिवासियों के लिए कोई सुकून लेकर आने वाला है? क्या आदिवासी जो हिंदू संस्कृति के भीतर, वर्ण व्यवस्था के भीतर अपनी पहचान के लिए लड़ रहे हैं, अपनी सांस्कृतिक वजूद के लिए लड़ रहे हैं, क्या संघ और बीजेपी के द्वारा चुनकर आने के बावजूद draupadi murmu जी कोई एक हस्ताक्षर उस पन्ने पर कर सकती हैं जिससे आदिवासियों के सामूहिक हित उनको पूरे हो सके? ये कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिन पर आने वाले वक्त में विचार होगा कि draupadi murmu जी का राष्ट्रपति बनाया जाना, पहली महिला आदिवासी को राष्ट्रपति बनाया जाना, क्या केवल एक ऐसी रबर स्टाम्प की मोहर बन जाना है जैसे ramnath kovind दलितों के लिए थे, जैसे Narendra Modi ओबीसी हैं, जैसे तमाम 27 कैबिनेट के मंत्री ओबीसी, 12 कैबिनेट के मंत्री केंद्र में दलित, फिर भी दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों के आरक्षण खत्म किए जा रहे हैं, उनकी सरकारी शिक्षा बेची जा रही है, उनकी सरकारी नौकरी बेची जा रही है, उनके लोगों पर अत्याचार हो रहा है, लेकिन ये सारे नेता प्रतिनिधि कुछ नहीं करते। यानी एक ऐसे रबर स्टाम्प को आगे रख दिया गया है जिनका चेहरा दिखाकर आपको कहा जाएगा कि हम कर तो रहे सामाजिक न्याय, हमने दिया तो मौका 75 साल में पहली बार, लेकिन काम RSS के एजेंडे पर होगा। वो जो जल जंगल जमीन है जिसे अंबानी और अडानी को बेचा जाना है, शायद एक दलित राष्ट्रपति को, एक आदिवासी राष्ट्रपति को आगे करके वो काम बहुत खामोशी से और बहुत चुपचाप कर न लिया जाए। ये कुछ हमारे खतरे हैं। उम्मीद करते हैं और ये कामना है हमारी कि draupadi murmu जी, जिनका झारखंड का राज-, राज्यपाल रहते हुए रिकॉर्ड कोई बहुत शानदार नहीं है, लेकिन शायद के आर नारायणन की तरह कोई ऐसा कदम तो उठाएं, कोई ऐसी फाइल तो लौटाएं, कोई ऐसी दस्तखत तो करें जैसे लगे कि अगर आपने पहली महिला आदिवासी को चुना है तो उसने अपनी रीढ़ पर खड़े होकर के आदिवासियों के पक्ष के लिए कोई काम किया है। वरना तमाम राज्यों के चुनावों में आदिवासियों की जल जंगल जमीन बेचने, आदिवासियों की संपदा बेचने, आदिवासियों के ऊपर अत्याचार दमन करने और आदिवासियों का वोट लेने की राजनीति बीजेपी की सफल हो जाएगी। और कुछ आदिवासी लोग इस बात से खुश होकर के बीजेपी को वोट दे भी देंगे कि जो काम 75 साल में नहीं हुआ वो अब हो रहा है। और ये बात भुला दी जाएगी कि एक ऐसी मुहर सामने रख दी गई ramnath kovind की तरह कि उसके पीछे के अन्याय खामोशी से और बेहद क्रूरतम तरीके से करने में वो कामयाब हो गए। आप देख रहे थे द न्यूज़ बीक, मैं dr laxman yadav आपसे ये बातचीत कर रहा था। ये बातचीत आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और लोगों तक पहुंचाइए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बहुत बहुत शुक्रिया।